11.4.3 ओधातूं के ओक्साइड की प्रकृती नेचर ओफ नॉन मेटालिक ओक्साइड्स क्रिया कलाप एक एक उद्धहन चम्मच में थोड़ा सा सल्फर का चूर ने लीजिए और उसे गरम कीजिए जब सल्फर जलने लगे तो चम्मच को काच के गैस जार या गिलास में रख दें और उसे दिये गए चितर के अनुसार इस प्रकार ढख दें कि बन रही गैस उसमें एकत्रित हो जाए कुछ समय बाद चम्मच निकाल कर गैस जार में थोड़ा सा जल डाले और उसे तुरंत ढख दें अब गिलास को हिलाएं और बने विल्यन का परिक्षण लाल और नीले लिटमस पेपर से करें किस लिटमस पेपर के रंग में किस प्रकार का अंतर दिखा बैचों इसके पहले आप धात्मों के ऑक्साइडों की प्रकरति के बारे में जान चुके हैं जब आपने मैगनीशन रिबन का दहन किया था तो देखा था कि उसकी प्रकरति छारे थी आज हम अधात्मों के ऑक्साइडों की प्रकरति के बारे में जानेंगे तो इसके लिए मैंने अधातू सल्फर लिया है अब मैं इसको स्पैटूला में लेकर इसका दहन करूंगे और फिर देखेंगे कि इसकी प्रकरती कैसी है तो सबसे पहले मैं इस स्प्रिट लैम को जला लेती हूँ अब मैं इस स्पैटूला में सल्फर के कुछ तुकड़े ले लेती हूँ और इसका दहन करते हैं देखें यह जलने लगा है अब मैं इसे इस गैस जार के अंदर डाल देती हूँ और इसे तुरन वाच ग्लास से ढख देते हूँ बैचो आपको इसके अंदर गैस निकलती हूँ दिखाई दे रही है जानते हैं कान सी गैस है बैचो जब हमने सल्फर का दहन किया तो इसने वातावरन के ऑक्सीजन के साथ क्रिया किया और अपनी अक्साइड सल्फर डायोक्साइड में परिवर्तित हो गया यह जो गैस है वो सल्फर डायोक्साइड है देखिए इसके अंदर काफी सल्फर डायोक्साइड गैस एकत्रित हो रही है अब इसमें मैं यह पानी डाल देती हूं और इसे हम अच्छी तरह से हिला देते हैं ताकि सारी सल्फर डायोक्साइड गैस इस पानी में गुल जाए देखिए इसमें काफी सल्फर डायोक्साइड गैस दिखाई दे रही है अब इस पानी को मैं इस पेट्रोडिस में पलट देती हूं बैचो आप सोच सकते हो यहाँ पर कौन सी अभी क्रिया हुई होगी अब मैं इस लिट्मस पेपर को इस पानी में डाल कर देखती हूं बैचो आप देख रहे हो यह नीला लिट्मस पेपर लाल हो गया यानि कि इसकी प्रकृति अमली है तो आप अब समझ गये होंगे कि सलफर की जब ऑक्सीजन के साथ क्रिया हुई तो सलफर डायोकसाइड गैस बनी और जब हमने इसे पानी में घोल लिया तो यह सलफर डायोकसाइड पानी से क्रिया करके सलफ्यूरिक एसेड में परिवर्तित हो गई और इस पानी का अमली स्वभा ये दर्शाता है कि ये जो सल्फर है इनके ऑक्साइड अमली प्रकृती के होते हैं सावधानी यह क्रिया कलाप ऐसे स्थान पर करें जहां हवा का प्रवाह उचित हो क्योंकि सल्फर डायोकसाइड गैस हमारे शरीर को नुकसान पहुचाती है